अभी ये स्नेक थोड़ा इंजड हुआ है दोस्तों अरवल निका और एक पन्ना खोलने जा रहा है मोराजात आलूगा का एक गाव सरडूई वहां एक रेट स्नेक इंजड हुआ है हमारा एक सयोगी मित्र जो वहां स्नेक रेस्क्यू का काम कर रहा है उसने एक रेट स्नेक पकड़ा है वह इंजड है तो हम उसको लेने के लिए निकले है जा रहा है बने रही है हमारी चैनल अरवल निके पन्नों के साथ और चैनल को सब्स्राइब करिए लाइक कीजिए और सेल कीजिए जहें तो दोस्तों हम पोच चुके सरडवी गाउने जहां हमारा सज्यूगी तब ही चीज में रेट स्नेक को बचाने का बहुत प्राइब लेकिन यह स्नेक बागने में बहुत माहिर होता है वह बागने लगा तो दारदार कुछ चीज उसको लगने लगा तो यह इंजड हुआ है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ और इस स्नेक को हम दोक्तर के पास ले जाके उसको हम उसकी सारवर करने वाले है तो हम बने रहे हैं हमारी चैनल अरवली के पन्नों के साथ फाइनली दोस्तों हम इस स्नेक को रेस्क्यू करके लाए है अभी यह स्नेक थोड़ा इंजड हुआ है तो हम दवा खाने लेके आए तो इस स्नेक को हम बक्तर साब को दिखा के तक क्या करना है उसकी ट्रीटमेंट हम करवाने जा रहे हैं बने रहे हमारी चैनल अरवली के प स्नेक का जो स्टीचीज लेने पड़ेंगे तो मैडम स्नेक के स्नेक को बहुत प्यार भी करती है हमारे साथ बहुत दिनों से काम भी है काम भी करती है और ऐसे कोई स्नेक आते है कोई इंजड स्नेक आते है तो मैडम जी अक्सर हमारी मदद किया करती है कि आई शुआ ने बेटा आनो पूछड़ों कमप्लेट पकड़ी रागजे दोस्तों यह रिट स्नेक है जिसे हम धामंग के नाम से जानते है और हमारी लोकल लेंग्विज में इसे जरब बूलतो है यह जो साप बीन जेरी है उसमें पोईजन नहीं होता है वो काडता है लेकि उसमें पोईजन नहीं होता तो पबलिक के लिए यह डेंजर नहीं है दिखता जरूर है क्योंकि सबसे लंबा साप है बहुत ज्यादा उसकी लंबई होती है तो देखने में थोड़ा डेंजर जरूर लगता है पर यह डेंजर नहीं होता है वो बहुत ही प्यारा साप है और डराना उसका स्वबाव है क्योंकि पोईजन है नहीं इसमें तो वो कुद्रत ने उसको डराने का गुन दिया है तो वो डराता है लेकिन बहुत ही प्यारा और मासुम साप होता है तो प्लीज इसे मारिये मत अगर श्टीचीस लेने पड़े तो साप की जो तवचा है वो थोड़ी सुम हो जाए जिसे साप को दर्द ना हो और साप को को तकलिप ना हो इसलिए मैडम जी ने दिया है देखते रही है आप बने रही है हमारी चैनल में दोस्तो हमने साप को पकड़ा है ऐसे पकड़ा है कि साप को कोई दर्द ना हो तकलिप ना हो और सांती से उसका इलाज हो सके इसलिए थोड़ा पकड़ा है इलाज के बीच वो ज्यादा घायल ना हो सके इसलिए हमने उसको पकड़ा है तो दोस्तों यह जो साफ होता है जो पबलिक उसको मारती है तो आप देख रहे हो कितना दर्द हो रहा होगा और यह जो साब है उसको मार के कुछ नहीं मिलता है क्योंकि यह जो साब है प्रकुरूती के परियावरन के मित्र है उसको बचाने के लिए ही कुद्रत ने उसकी रचना की है तो आप मारिये मत जानिए, सोचिए, समझिए कि यह कुद्रत और परियावरन के रक्षन झाल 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 फाइनली दूस्तों ऑपरेशन सबका ऑपरेशन हो चुका है ऐसे तो सबका ऑपरेशन एक से डेल गंटे तक चला था लेकिन थोड़ा हमने काट लिया है तो कि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है तो बड़ियादा में रहके हमने वीडियो बनाया है तो आप देखते रहे हमारी चैनल को लाइप कीजिए शेर तो अभी हम इसको एक हफ्ते तक हमारे निगराने में रखेंगे फिर देखेंगे कि इसकी हालत क्या है फिर इसको हम उसके आवास जो जंगल है उदर हम छोड़ की आएंगे बने रहे हमारी चैनल अरवल्ली के पन्नों के साथ और हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिए और सेर कीजिए जय है हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब करेंगे